पहले की राजनीति और आज की राजनीति में क्या फ़र्क है?
आज के समय की राजनीति बहुत पैसे पर आधारित है, बहुत महंगी हो गई है। जब रुतबे की, पैसे की और अय्याशी की आदत पड़ती है ना, तो सत्ता की भूख ऐसी होती है कि उसके बिना व्यक्ति मछली जैसा तड़पने लगता है। यही समस्या bjp के साथ है।
madhya pradesh में congress कमज़ोर हो रही है, क्यों?
इसलिए कमज़ोर हो रही है कि सत्ता के चलते लंबे समय तक जिन बीमारियों का उदय हमारी पार्टी के अंदर और कार्यकर्ताओं के अंदर, नेता के अंदर आया, वो बहुत ज़्यादा सुविधा भोगी हो गए।
क्या अगले चुनाव तक madhya pradesh में congress वापस आ सकती है?
हंड्रेड परसेंट। अभी तो वो कह रहे हैं टाइगर अभी जिंदा है, मामा अभी मरा नहीं है। तो पहले कह रहे थे कि मैं मर जाऊंगा पर दिल्ली नहीं जाऊंगा।
आज हमारे साथ ऐसे कद्दावर नेता है जो एक वक्त पे पूर्व रणजी के खिलाड़ी रहे हैं, congress के बड़े प्रवक्ता रहे हैं और मंत्री भी रहे हैं। हम बात कर रहे हैं congress के मीडिया सेल के प्रमुख, congress के मीडिया सेल के अध्यक्ष mukesh nayak जी का। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है Nation Mirror में। मेरा पहला सवाल, जब आप रणजी के खिलाड़ी रहे, क्योंकि उस वक्त रणजी खेलना एक बहुत बड़ी बात थी, तो आपने रणजी खेल को क्यों छोड़ा?
एक्चुअली जिस कॉलेज में हम पढ़ते थे उस कॉलेज में हमारी पैनल चुनाव हार गई, तो हम बहुत पॉपुलर स्टूडेंट थे वहाँ के। तो अगली दफ़े जब चुनाव हुआ तो सब लड़कों ने मिल के मुझे चुनाव में खड़ा कर दिया और मैं चुनाव जीत गया। चुनाव जीता तो उसके बाद जो सागर विश्वविद्यालय का चुनाव हुआ उसमें मैं अनअपोज इलेक्ट हो गया। इसी बीच में सागर विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय बनाने को लेकर एक बड़ा आंदोलन हुआ और उस आंदोलन में हम 21-22 लड़के जेल चले गए। तो एक डेढ़ महीने हम लोग जेल में रहे। जेल से निकले तो बहुत बड़ा welcome हुआ हम लोगों का और वो मूवमेंट पूरी स्टेट में फैल गया, पूरे राज्य में, क्योंकि सागर विश्वविद्यालय <clears throat> अपने आप में चौदह ज़िलों के अंदर उसके कॉलेज एफिलिएटेड थे, बहत्तर कॉलेज उससे संबद्ध रहे हैं। तो उसी बीच में नागपुर में इंदिरा गांधी आई, हम लोग जेल से छूटे और नागपुर में इंदिरा गांधी आई तो हम लोगों ने मिलने के लिए समय मांगा। जामवंतराव धोटे वहाँ ऑर्गेनाइज़र थे, मेंबर पार्लियामेंट थे।
हमको समय दिया, हम सब दो बस में भर के वहाँ पहुँचे इंदिरा जी से मिलने, और बस वहाँ से राजनीति की शुरुआत हो गई। कुछ ऐसी बीमारी लगी कि फिर वो दूरी नहीं हो पाई।
आप इतने वक्त से विधायक रहे, मंत्री रहे, पहले की राजनीति और आज की राजनीति में क्या फ़र्क है?
मुझे लगता है समय के साथ मूल्य बदलते हैं, परंपराएं बदलती हैं, संस्कृति बदलती है और काल, समय और परिस्थिति के अनुसार जो बदलाव आते हैं उसको दो भागों में नहीं बांटना चाहिए। पुराने समय की राजनीति बहुत पैसे पर बेस नहीं थी और आज के समय की राजनीति बहुत पैसे पर आधारित है, बहुत महंगी हो गई है। आज कोई साधारण व्यक्ति चुनाव नहीं लड़ सकता।
विधानसभा सत्र जब चलता था पहले तो काफ़ी लंबे समय के, एक महीने दो महीने, काफ़ी लंबे समय तक चलता था, लेकिन अब विधानसभा सत्र बहुत कम चलता, कभी-कभी तो पाँच दिन, एक हफ्ता, ऐसा क्यों है? इस चीज़ को क्या देखते हैं आप?
कभी <clears throat> मुझे याद है कि पिछली दफ़े जब मैं विधानसभा का सदस्य था तो पूरी अनुदान मांगे, पूरे सब्जेक्ट डिमांड्स जिस पर सत्रह दिन चर्चा होनी थी, उस सत्रह दिन की चर्चा को गिलोटिन पद्धति से ढाई घंटे में समेट दिया और ढाई घंटे में पूरी चर्चा पूरी पूरी ख़त्म कर दी। तो जब मुझे याद है जब 1985 में मैं एमएलए था तो बहुत लंबी लंबी बैठकें होती थी और अपोजिशन पार्टी को बहुत आज़ादी थी अपनी बात कहने की और दो दो घंटे वो लोग भाषण देते थे और इतने तीखे और धारदार भाषण होते थे कि उसका रिप्लाई देना मुश्किल होता था। आज तो विपक्ष के लोगों को बोलने ही नहीं दिया जाता। जिस पार्टी का जो समय नियत है, अगर उससे एक मिनट डेढ़ मिनट भी आगे पीछे हो जाए तो विधानसभा अध्यक्ष बोल देते हैं कि आपकी पार्टी का समय ख़त्म हो गया।
आप लंबे समय से congress का पक्ष मीडिया के सामने रखते आए हैं।
अपने कांतिलाल भूरिया जी जब प्रदेश congress कमेटी के अध्यक्ष होते थे, उस समय भी मैं congress के मीडिया सेल का अध्यक्ष होता था और मैंने उस समय भी लंबे समय तक मीडिया में काम किया और मैंने नेशनल चैनल्स पर राष्ट्रीय प्रवक्ता होने के नाते नेशनल चैनल पर करीब पाँच हज़ार डिबेट्स पूरे भारतवर्ष के नेशनल चैनल्स पे की हैं।
आपको एक बहुत बड़े नेता के रूप में सब लोग जानते हैं, लेकिन इसके अलावा आप एक बहुत अच्छे प्रवचनकर्ता भी हैं, भागवत कथा भी आप पढ़ते हैं, तो ये राजनेता से प्रवचनकर्ता का सफ़र, ये आध्यात्म की ओर जो आपका सफ़र गया, ये कैसे रहा?
देखिए, आदमी के पास समय बहुत होता है तो आदमी अपने समय का उपयोग नहीं करता है। और मेरी शुरू से ये नेचर रही है कि खटर फटर खटर फटर कुछ ना कुछ करते ही रहो, टाइम को यूटिलाइज़ करो। अब ये किताबें यहाँ रख देता हूँ, ये कि अब ये किताब पढ़ना है तो पढ़ना है, इंटरेस्ट है, इन्वॉल्वमेंट है, इसको समझने की कोशिश है, उसमें मज़ा आने लगता है धीरे धीरे। कोर्स का भले ना पढ़े, सब्जेक्ट का भले ना पढ़े, पर गीता है, रामायण है, कोई थॉट है, कोई दार्शनिक है, इसको शुरू से पढ़ने की आदत है। और मैंने अष्टावक्र की महागीता, बुद्ध के पूरे धम्मपद, मीरा, सहजो, नानक, गोरख, कबीर, तुलसी, ये ये मैंने बहुत कम उम्र में इसको पढ़ना शुरू किया। और सागर विश्वविद्यालय में मुझे छः महीने पढ़ाने का भी अवसर मिला था। जब हिंदी लिटरेचर से मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया तो स्टाफ गैप में जगह होती थी, आज जिसको संविदा शिक्षक, अतिथि शिक्षक बोलते हैं, तो मैंने स्पेशल पोएट कबीर और तुलसी को पढ़ाया है। और लकीली मैं मैंने पहले दो तीन दिन जब क्लासेस ली और जब अपने लेक्चर डिलीवर किए तो मुझे खुद विश्वास नहीं था कि स्टूडेंट्स पर उसका कितना विलक्षण असर हो रहा है। तो मुझे लगा कि मुझमें ये अच्छी क्षमता है बोलने की। फिर एक इलाहाबाद में एक कार्यक्रम हुआ, बहुत बड़े बड़े धार्मिक लोग उसमें आए थे, शंकराचार्य जी भी उसमें थे। तो किसी ने हमारा नाम भी बोल दिया कि ये भी रामायण पे कुछ जानते हैं तो कुछ बोलेंगे। और वहाँ मैंने आधे घंटे पौन घंटे का भाषण दिया और मुझे खुद अंदाज नहीं था कि पूरे संत समाज में इस तरह की विलक्षण प्रतिक्रिया होगी, क्योंकि मेरी बिल्कुल दृष्टि नहीं थी और किसी का पढ़ा पढ़ाया नहीं बोल रहा था। जैसा मैं सोचता था, जैसा समझता था ग्रंथ को, मैंने अपने ढंग से उसकी व्याख्या की, जो लोगों को बहुत अच्छी लगी।
आध्यात्म के ज्ञाता mukesh nayak नेता mukesh nayak से कितने अलग हैं? क्या अंतर है दोनों में?
नहीं, अलग नहीं है, अलग नहीं है। धर्म जीवन कला की आत्मा है और राजनीति शरीर है। ऐसा शरीर सड़ जाता है और दुर्गंध देने लगता है जिससे आत्मा निकल गई है। तो जो वास्तविक धार्मिक व्यक्ति होगा वो अंततः आध्यात्मिक हो जाता है, क्योंकि हमें तो ऐसा लगने लगा अब कि धार्मिक आदमी दुनिया को ज़्यादा जल्दी ख़त्म कर देगा अधार्मिक आदमी की तुलना में। वो ज़्यादा खतरनाक दिखाई देने लगा, क्योंकि धर्म के प्रति जिस तरह की कट्टरता, जिस तरह की प्रदर्शन करने की प्रवृत्ति और दूसरे के धर्म के प्रति जिस तरह का असम्मान का वातावरण है, ये डराने वाला है। क्योंकि धार्मिक व्यक्ति के कन्वेक्शन हमेशा फिक्स हो जाते हैं, उसमें कट्टरता आ जाती है। तो धर्म जो है वो संप्रदाय में रूपांतरित हो जाता है, धर्म धर्म नहीं रह जाता है। ये है।
आपने अभी धर्मों के बारे में बात की। आजकल ऐसा माहौल चल रहा है कि धर्म के नाम पर लोगों को बांट रहे हैं, मतलब काफ़ी लंबे वक्त से चल रहा है ये, अपन सोशल मीडिया पे बहुत सारी चीज़ें देखते हैं। इन चीज़ों के बारे में आप क्या सोचते हैं?
देखिए, हमें तो पूरी धर्म संस्कृति और परंपरा के बारे में पूरे ग्रंथों ने, ऋषि परंपरा ने, सबने ये ये संदेश दिया कि धर्म से व्यक्ति उदार, सहिष्णु, दया, करुणा, प्रेम, उदारता, ये सब उसके अंदर आती है। लेकिन अब तो हमको लग रहा है कि धर्म, धार्मिक व्यक्ति के अंदर ज़्यादा कट्टरता आ रही है, उदारता की कमी आ रही है, सहिष्णुता की कमी आ रही है और अपने धर्म को श्रेष्ठ बताकर दूसरे के धर्म को छोटा बताने की प्रवृत्ति भी जागृत हो रही है। ये खतरनाक है।
काफ़ी वक्त से जो congress के नेता है, बड़े-बड़े नेता और कार्यकर्ता, वो bjp में शामिल हो गए हैं। कभी mukesh nayak का मन नहीं हुआ bjp में जाने का, वो क्यों नहीं हुए?
नहीं, हम, हमारी अपनी पार्टी की आइडियोलॉजिकल कन्वेक्शन है, हमारे अपने पार्टी के विचार और उसके लिए हमारी प्रतिबद्धता है और हम पढ़े लिखे आदमी हैं। देखिए, हमने एक बार पार्टी छोड़ी congress, लेकिन हम bjp में नहीं गए। वो हमारे दल के अंदर ऐसी परिस्थितियाँ बनी कि हमारे अंदर जो गुस्सा और सम्यक आक्रोश आया उसको हम अपनी उम्र के मुताबिक संभाल नहीं पाए और आक्रोश ने बांध तोड़ दिए और हम पार्टी छोड़कर चले गए। लेकिन हम फिर भी bjp में नहीं गए। थोड़े समय बाद अपनी पार्टी में वापस लौटे और तब से सत्ताईस अट्ठाईस साल से तो हम अपोजिशन में हैं निरंतर। अगर पार्टी के लिए कन्वेक्शन नहीं होता, एक विचार के प्रति टिकने की अगर प्रतिबद्धता नहीं होती, तो बाकी फ़ायदा नुकसान का लेखा जोखा लगा के जो दूसरे नेता चले गए वैसा हम भी चले जाते। पर हम लोग अलग दुनिया के लोग हैं, अपने आप को झोंकने की क्षमता रखते हैं। हमारे अंदर भगवान ने बहुत सरलता दी है और हर जगह एडजस्ट होने की क्षमता दी है और कई ऑप्शंस दिए हैं जिन क्षेत्रों में हम काम कर सकते हैं।
आपने अभी पार्टी के बारे में बात की। एक वक्त पर madhya pradesh में, क्या देश में ही, पूरे देश में, madhya pradesh में हर जगह congress बहुत मजबूत पार्टी थी, विपक्ष उसके सामने था नहीं। लेकिन अब ऐसा है कि madhya pradesh में congress कमज़ोर हो रही है, क्यों?
इसलिए कमज़ोर हो रही है कि सत्ता के चलते लंबे समय तक जिन बीमारियों का उदय हमारी पार्टी के अंदर और कार्यकर्ताओं के अंदर, नेता के अंदर आया, वो बहुत ज़्यादा सुविधा भोगी हो गए और जैसे ही सुविधाएं कम हुई तो उसको झेल नहीं पाए, संघर्ष नहीं कर पाए, है ना। आज भी bjp से ज़्यादा कार्यकर्ता congress के पास है, लेकिन वो हम साइकोलॉजिकल वॉर में हार जाते हैं, एक मनोवैज्ञानिक युद्ध में हम पराजित हो जाते हैं। हमारे कार्यकर्ताओं के अंदर हम जीत सकते हैं, ये इच्छा ही ख़त्म हो गई, उन्हें ये कहना ही बंद कर दिया। अब नए सिरे से हम लोग ताना बाना बुन रहे हैं। हम लोग ये कह रहे हैं कि नहीं, हम लोग जीत सकते हैं, हम लोग bjp को हराएंगे। एक प्रतिबद्धता चाहिए, एक संकल्प चाहिए और एक जुनून चाहिए और एक समयबद्ध व्यवस्थित रूपरेखा चाहिए जिस पर चलकर हम परिवर्तन की भूख को जगाएं। madhya pradesh में आ, लोगों से कहें कि वो एक्सपेरिमेंट्स करें politics में और राजनीति को इतना ठंडा ना होने दें।
क्या अगले चुनाव तक madhya pradesh में congress वापस आ सकती है?
हंड्रेड परसेंट। अगर लाडली लक्ष्मी योजना का असर नहीं हुआ होता तो इस चुनाव में भी congress bjp को हरा देती और इसके पहले चुनाव में हमने सरकार बनाई थी। ऐसा नहीं है कि हमने bjp को हराया नहीं है, लेकिन अब आप कल्पना करिए कि हमारे नेता सरकार को नहीं बचा पाए, सरकार चली गई हमारी, इन्हें बाईस बाईस चालीस चालीस एमएलए पार्टी छोड़कर चले गए। एक नेता कैसी सरकार चला रहे थे, इनके पास क्या इन्फॉर्मेशन थी, क्यों अपनी पार्टी को समेट नहीं पाए, ये बड़ा दुर्भाग्यजनक है। और इन तमाम चीज़ों से बहुत सबक लिया है हमारे नेताओं ने, कार्यकर्ताओं ने, और ये अनुभव हमारे बहुत काम आने वाले हैं भविष्य में। हम लोग सरकार भी बनाने वाले हैं और हम जन हम एक ऐसी ऐसी मॉडल Government बनाएंगे जो लोगों को लगेगा कि वो समाज के सबसे निचले स्तर के आदमी को प्रभावित करने वाली है।
आपने लाडली बहना योजना की बात की। लाडली बहना योजना का एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ा है bjp की जीत के ऊपर, लेकिन एक तरफ ये भी है कि लाडली बहना योजना में जितना पैसा लगता है उससे सरकार का खजाना खाली हो रहा है।
देखिए, हितग्राही मूलक योजनाएं, व्यक्तिगत सहायता की योजनाएं और सरकार के भौतिक लक्ष्य, उनकी योजनाएं, इन दोनों में बजट के नियोजन में समन्वय होना चाहिए। वो bjp ने शुरू से नहीं रखा। आज भारतीय जनता पार्टी का जितना बजट है उससे ज़्यादा इनके ऊपर कर्जा है, उससे ज़्यादा कर्जा है जितना इनका टोटल बजट है। अब इनको टोटल टोटल वार्षिक योजना का बीस प्रतिशत ब्याज में चला जाता, सिक्सटी फाइव परसेंट स्टैब्लिशमेंट का खर्चा है, पचासी परसेंट हो गए। अब इनके पास केवल पंद्रह प्रतिशत राशि बचती है, जिससे इन्हें आधारभूत संरचना को मजबूत मजबूत करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, स्कूल के लिए, अस्पताल के लिए, दूसरे भौतिक लक्ष्यों के लिए। तो जहाँ एक योजना ने इनको लोकप्रियता के शिखर पर ला दिया, वहीं असंतुलन बनने के कारण ये फिर से अर्श से फर्श पर आने वाले हैं, क्योंकि सड़कें नहीं बनवा पा रहे हैं ये, है ना, और तमाम अधूरी योजनाएं पड़ी रह जाएंगी। कोई कोई उनके पास पैसा ही नहीं है दूसरे मदों पर काम करने के लिए। लोगों के बीच बीच में डिमांड आती है छोटी मोटी, वो भी पूरी नहीं कर पाएंगे। दोनों का बैलेंस ख़त्म हो गया है।
जब राहुल गांधी जी ने यात्रा निकाली थी, भारत जोड़ो यात्रा, तो उसका बहुत अच्छा असर पड़ा है देश में, लेकिन एमपी में ये यात्रा इतना काम नहीं कर पाई, ये थोड़ी फीकी पड़ गई यात्रा, ऐसा क्यों हुआ?
यात्रा फीकी नहीं पड़ी, यात्रा का इम्पैक्ट चुनाव पर नहीं आया। अगर यात्रा फीकी पड़ी होती तो जो राहुल गांधी जी को मजाक बनाने में bjp ने जो हज़ारों करोड़ रुपए खर्च किए और उनकी उनकी मूर्ति को जो खंडित करने की कोशिश की, ये पूरी इस पदयात्रा से उनके व्यक्तित्व में एक एक नई निखार आया। लोगों ने असली राहुल गांधी को देखा, उनके विचारों को समझा और उन्होंने भी समृद्ध भारत की विविधता को समझा, यहाँ की बदलती संस्कृति, परंपरा, रूप, यहाँ के रिचुअल्स, यहाँ की ट्रेडिशंस, उनको, सभ्यता को, संस्कृति को, परंपरा को, पूरे देश की चार हज़ार किलोमीटर की पदयात्रा करना कोई सामान्य बात है। भारतवर्ष में आज़ादी के बाद किसी ने इतनी लंबी पदयात्रा भारतवर्ष में नहीं की।
एक आखिरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि जिस तरह से आप जो congress का पक्ष रखते हैं, वैसे जो बाकी कार्यकर्ता जो नेता है वो जो मुद्दे होते हैं, ज़मीनी हकीकत, उसको उस तरह से क्यों नहीं रख पाते?
नहीं, हम रखते हैं, लेकिन इस देश का दुर्भाग्य है जो डिस्ट्रक्शन है, जो नकारात्मकता है, हमारे एक झूठा नारा हमारी शताब्दियों की मेहनत को नष्ट कर देता है, ध्वस्त कर देता है। एक भीड़ में खड़ा हुआ कमज़ोर से कमज़ोर आदमी इतना खतरनाक हो जाता है कि पूरी भीड़ की दिशा बदल देता है। हुआ ये है कि आज़ादी के 30-35 सालों के बाद भारतीय जनता पार्टी ने अपने एक अलग राम का निर्माण कर लिया है और वो उनके जो अलग राम हैं वो सनातन धर्म, संस्कृति और परंपरा के राम नहीं है, वो एक उत्प्रेरक हैं विभाजन की राजनीति के, कैटलिस्ट हैं। वो विभाजनकारी है, और चुनाव पर प्रभाव डालने वाले कैटलिस्ट हैं, प्रेरक हैं। वो असली राम नहीं है, वो bjp के राम हैं। और जो ध्रुवीकरण होता है उसके औजार हैं धार्मिक आस्थाओं का दोहन करना, धर्म को राजनीति का औजार बनाना और असुरक्षा और इन्फीरियरिटी और फियर पैदा करके संगठन बना लेना, ये और परिवर्तन कर देना, पोलराइज कर देना, ये निरंतर निरंतर एक प्रक्रिया बन गई है। इसका असर लोगों पर होता है और संयोग या दुर्योग से वो इस चीज़ को एस्टेब्लिश करने में पिछले दिनों सफल रहे कि congress पार्टी मुसलमानों की पार्टी है और bjp हिंदुओं की पार्टी है। लेकिन धीरे धीरे इस चुनाव में वो पोल खुल गई और लोगों को लगने लगा ये धर्म के नाम पर सरकारें बनाते हैं, वोट लेते हैं और ना गरीबी दूर होती है, ना रोज़गार मिलता है, ना ये ए, हमारे भौतिक लक्ष्य हम अर्जित करते हैं। ये हमें मूर्ख बना रहे हैं। एक प्रतिशत भारत का आदमी भारत के सत्तर प्रतिशत एसेट्स पर कब्जा किए हुए है। इन दस सालों में जितनी असमानता बढ़ी है कभी नहीं बढ़ी। यानी इंडस्ट्रियलिस्ट की पांच उद्योगपतियों की जो संपत्ति है एक एक साल में दस दस गुना बढ़ रही है और गरीब आदमी और गरीब होता चला जा रहा है। तो जो ये इम्बैलेंस है, जो गैर बराबरी है, भारत में गरीबी नहीं है, भारत में गैर बराबरी है और गैर बराबरी है इसलिए गरीबी इतनी ज़्यादा है ग्रास रूट लेवल पर, ग्रामीण क्षेत्रों में, कि लाडली लक्ष्मी जैसी योजनाओं का एक डेढ़ हज़ार रुपये भी मतलब वो चुनाव में कत्लेआम कर देता है, मतलब चुनाव की पूरी रूपरेखा को बदल देता है गरीबी की वजह से।
तो आपके कहने का मतलब कि जैसा अभी आपने बोला कि bjp जो है वो राम के नाम पर वोट ले रही है, धर्म के नाम पर वोट ले रही है, हिंदुओं की पार्टी है, और बीजे ऐसा बोला गया कि congress मुसलमानों की पार्टी है। लेकिन तो आप कहना क्या चाह रहे हैं कि जो अयोध्या में राम मंदिर बना है उसके congress का कुछ लोगों ने उसको अलग नज़र से देखा है, कुछ लोगों ने अलग नज़र से, तो क्या जो राम मंदिर जो बना है क्या वो गलत है?
ये कौन कह रहा है कि वो गलत है? पूरे देश में बहस यही तो चल रही है, है ना? अरे भाई, शंकराचार्य कह रहे हैं, पूरे देश के चारों शंकराचार्य, कि कोई शरीर बना नहीं है तो उसमें प्राण कैसे आ जाएंगे? मंदिर कंप्लीट नहीं हुआ है और आपने प्राण प्रतिष्ठा कर दी। और पूरी जो हमारी हमारी मान्य संस्कृति है, परंपराएं हैं, विधान है, आ, उसके अनुसार भी आप नहीं कर रहे हैं। अगर ये राम मंदिर का असर, राम मंदिर का असर अगर सकारात्मक रूप लेता तो अयोध्या में काय को bjp हारती? आज भूख और गरीबी, अज्ञान और अशिक्षा मंदिर से ज़्यादा बड़ा मुद्दा है भारतवर्ष में।
ये सिद्ध हो गया। और इसलिए अयोध्या में भी हारे, प्रयागराज में भी हारे, देवभूमि पहाड़ पर भी bjp हार गई, सब धर्म स्थानों पर हार गई भारतीय जनता पार्टी। क्योंकि जब महंगाई बढ़ती है तो उसका असर मुसलमान पर भी होता है, हिंदू पर भी होता है। अगर हिंदुओं की पार्टी है तो तेल डेढ़ सौ रुपये, सौ रुपये किलो है, हिंदुओं को पचास रुपये सब्सिडी क्यों नहीं देते? है, दाल सौ, डेढ़ सौ, दो सौ रुपये किलो मूंग की दाल है, हिंदुओं को सौ रुपये किलो क्यों क्यों नहीं देते? उनको नौकरी क्यों नहीं देते? उनको फ्री में शिक्षा क्यों नहीं देते? इतनी स्कीम एजुकेशन की लगा रखी है इन्होंने, किसी स्कीम का प्रतिभाशाली बच्चों को फ़ायदा नहीं होता। पाँच एकड़ के किसान हैं shivraj singh chouhan जी, उनके बच्चे अमेरिका में पढ़ रहे हैं। इस देश में कौन सा पाँच एकड़ का किसान है जिसके बच्चे अमेरिका में पढ़ रहे हैं, बताइए? सरकारी स्कूल की फीस देना मुश्किल होता है पाँच एकड़ के किसान को। बच्चे विदेश में पढ़ने जाते हैं, भटकते रहते हैं, दर दर पे चप्पलें रगड़ते हैं, उनकी स्कॉलरशिप मंजूर नहीं होती। कहाँ जाते हैं ये पैसे कुछ पता ही नहीं लगता।
लेकिन देखा गया कि madhya pradesh में shivraj singh chouhan को मामा के नाम से जानते हैं और उन्हें बहुत पसंद भी करते हैं लोग।
अब मामा चले गए बेचारे, क्या अभी तो वो कह रहे हैं टाइगर अभी जिंदा है, मामा अभी मरा नहीं है, है ना। तो पहले कह रहे थे कि मैं मर जाऊंगा पर दिल्ली नहीं जाऊंगा, तो वो बेचारे खुद अब सत्ता इतने वर्षों तक सत्ता की आदत पड़ी है। अभी तो वो नींद से उठते हैं तो उन्हें लगता है कि अभी भी madhya pradesh के मुख्यमंत्री हैं वो, है ना। अब थोड़े समय और उनको जीवन की वास्तविकता से, जैसे हर आदमी को एक, एक समय सामना करना पड़ता है, अभी उनको वो समय फेस करना बाकी है। जब करेंगे, धरातल पर आएंगे तो होश उड़ जाएंगे उनके।
अभी हाल ही में बहुत बड़ा मुद्दा चल रहा है कोलकाता में, वहाँ पे डॉक्टर का रेप केस, रेप हुआ है, उसके ऊपर राजनीति भी आई, दोनों जो पक्ष और विपक्ष दोनों इसमें कूद गए हैं। इस चीज़ को आप किस नज़र से देखते हैं?
देखिए, सीबीआई इंक्वायरी के ऑर्डर हो गए, सीबीआई इसकी जांच कर रही है और सीबीआई केंद्रीय सरकार के अधीन होती है, तो हमें उम्मीद है कि सीबीआई दूध का दूध पानी का पानी कर देगी और जो, जो भी इसमें अपराधी है इसको फांसी के फंदे तक ले जाने का पूरा प्रोसिक्यूशन का पक्ष मजबूत करेगी सीबीआई। आप इंतज़ार करिए।
चूँकि ये पश्चिम बंगाल की घटना है इसलिए इतना तूल दिया गया है। है madhya pradesh में तो रोज़ ऐसी घटनाएं हो रही हैं, तब नेता क्यों नहीं बोलते? भाई मैं बलात्कार को कौन उचित ठहरा सकता है पूरे देश में? और इससे ज़्यादा अमानवीय और दुर्भाग्यजनक बात और क्या होगी, है ना। लेकिन पश्चिम बंगाल में हुआ है, है इसलिए वो देश के अन्य जगहों से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अरुणाचल में है और सेवन सिस्टर स्टेट्स के एक राज्य में है, निर्वस्त्र करके महिलाओं को घुमाया गया, सड़क पर जिंदा जला दिया गया, मोदी जी गए तक नहीं। कितनी दोहरी निष्ठा है। मतलब गांव के गांव जल गए, हजारों लोग मर गए, थाने जल गए, पुलिस वाले मर गए, स्त्रियों को निर्वस्त्र करके पूरे गांव में घुमाया जा रहा। तब तब इनकी नैतिकता और राजनीति कहाँ थी? क्यों नहीं गए वहाँ? पश्चिम बंगाल का आदमी अलग है और वहाँ का आदमी अलग है, madhya pradesh का आदमी अलग है।
madhya pradesh के छतरपुर में थाने पर पथराव हुआ। एक विशेष समुदाय के लोगों ने पथराव किया और फिर बाद में पुलिस ने कार प्रशासन ने कार्रवाई करते हुए एक बंगला गिरा दिया और उसके बाद इस पे कोर्ट का आदेश भी आया है।
थाने के ऊपर कोई पथराव करे इसको तो कोई अच्छा कहेगा नहीं, पर जिन्होंने पथराव किया उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, इनोसेंट लोगों पर कार्रवाई हो गई। किसी का मकान रातों रात गिरा देना, सारे जीवन की कमाई से बनाया गया मकान, कोई मामूली घटना है क्या? मामूली बात है उस व्यक्ति के लिए जिसका मकान गिरता है? एक प्रक्रिया होती है इंक्रोचमेंट हटाने की, आपको नोटिस देना चाहिए, पुनर्वास के लिए पर्याप्त समय देना चाहिए और एक प्रोसेस के तहत आपको इंक्रोचमेंट हटाना चाहिए। लेकिन आपने बिना नोटिस दिए, बिना प्रक्रिया अपनाए, बिना नीति नियम अपनाए आपने किसी का मकान गिरा दिया। और ये पहली घटना नहीं है, ये उत्तर प्रदेश और madhya pradesh में एक ही समुदाय के लोगों को टारगेट करके ये हो रहा है, एक ही समुदाय के। ये क्यों हो रहा है भाई? छतरपुर में, दमोह में, पन्ना में, टीकमगढ़ में, सागर में एक डेढ़ लाख मकान है जिनकी कोई परमिशन नहीं है, लेते ही नहीं वहाँ के लोग परमिशन, जानते ही नहीं कि परमिशन क्या है। और पचास प्रतिशत मकान आज़ादी के पहले बने हुए हैं, किसी की परमिशन नहीं है, तो क्या पूरा शहर गिरा दोगे आप? नियम, प्रक्रिया और परंपरा दोनों से समाज और देश चलता है। नियम का भी पालन करना चाहिए, प्रक्रिया का और परंपरा का भी।
किसी का भी मकान आप अब आप बुलडोजर चला के गिरा देते हैं और उसमें भी आप, आप आपकी पार्टी के लोगों की सोच अलग है और दूसरी पार्टी के लोगों को आप निशाना बना के उनको क्षति पहुंचाते हैं। कितना विंडेक्टिव नेचर है और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट की जो टिप्पणी आई है इसी विंडेक्टिव नेचर पर आई है कि आप ऐसे कैसे किसी का मकान गिरा सकते हैं।
bjp एक बहुमत वाली पार्टी है, लेकिन फिर भी congress के विधायकों को और इनको तोड़ रही है, तो इस तरह की राजनीति को आप किस तरह से देखते
जब रुतबे की, पैसे की और अय्याशी की आदत पड़ती है ना, तो सत्ता की भूख ऐसी होती है कि उसके बिना व्यक्ति मछली जैसा तड़पने लगता है। यही समस्या bjp के साथ है। सत्ताईस अट्ठाईस साल से शासन में है, बिना शासन के रह नहीं सकते। विधायकों को खरीद लो, चुनी सरकार को गिरा दो। अब जो दो विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव हुए अभी, वो छः महीने में दूसरी बार चुनाव हुए, इसको कौन अच्छा कहेगा? जो लोग छः महीने पहले congress का चुनाव चिन्ह लेकर जनता के बीच में जाते थे, छः महीने बाद वो bjp का कह रहे हैं इस पर bjp के चुनाव चिन्ह पर मोहर लगाओ। ये क्या स्वस्थ लोकतांत्रिक परंपरा है क्या? या कोई ये, ये ऐसे कोई मूल्यों वाली राजनीति है क्या? ये तो राजनीति नीचे की तरफ जा रही है, उसका पराभव हो रहा है, उससे मूल्य कम हो रहे हैं और प्रजातांत्रिक मूल्य नीचे गिरने से, राजनीति में गिरावट आने से सबसे ज़्यादा असर होगा गुणवत्ता की राजनीति पर। जो, जो एक पॉलिटिकल एक्सीलेंस है, ये ख़त्म करने की कोशिश है।
हैं? ये थे हमारे साथ congress के मीडिया सेल के अध्यक्ष mukesh nayak जी, जो जितनी बेबाकी से अपना पक्ष रखते हैं उतनी ही मजबूती से congress का पक्ष भी रखते हैं। ऐसी और भी बड़ी-बड़ी हस्तियों के बारे में जानने के लिए Nation Mirror को फॉलो करें।